हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SmartStudy में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 42 करेंगे, जो कि class7 की है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। ये वर्कशीट 20 दिसंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet poem Chiwi. When Michael was 5 year old, his mother took him a nearby school for admission. The teacher asked, What does your mother call at your home, child? Michael, don't, came the confident reply. देखो क्या कहा जा रहा है कि ये पोएम है चीवी के बारे में। वो कह रहे हैं कि जब माइकल 5 ईयर के थे, ही his mother took him to nearby school for admission. उसकी मदर उनको एडमिशन के लिए नियर बाय स्कूल में लेके गई। द टीचर आस्क, टीचर ने पूछा, what does your mother call you at home? तुम्हारी मदर तुम्हें घर पे क्या बुलाती है? चाइल्ड मतलब उस बच्चे से पूछा। माइकल डोंट, माइकल ने कहा Michael. Came the confident reply, और कॉन्फिडेंस के साथ में क्या किया, रिप्लाई किया। ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या है, ये स्टोरी है चीवी के बारे में स्टोरी है। तो आज हम इस स्टोरी को ही पढ़ेंगे, रीड करेंगे स्टोरी को। देखो क्या कहा गया है, read the extract from the poem Chiwi composed by the Michael Rozan and answer the question that follows. हमें ये पोएम जो है इसे रीड करना है चीवी के बारे में जो माइकल रोजान ने लिखी हुई है, और फिर कुछ क्वेश्चन है जिन्हें सोल्व करना है। Put the tick mark against the correct option, जो ऑप्शन है उसे हमें टिक लगाना है। तो देखो क्वेश्चन में क्या कहा गया है, एक मदर है और एक चाइल्ड है कि मदर किस तरह से सजेस्ट करती है अपने गुड मैनर आ सके बच्चे के अंदर, इसलिए कि बार बार उससे टोकती है, उसी से रिलेटेड जो आज की पोएम है। देखो क्या कहा गया है, grown up saying things like, मतलब बड़े हो जाओ, ऐसी ऐसी कुछ बातें सिखा रही है उन्हें किस तरह की। देखो स्पीक अप मतलब बोलना, कहीं पे जहाँ बोलना है वहाँ बोलना शुरू करो। Don't talk with your mouth full, don't stare. देखो क्या कह रहे हैं कि ये क्या कह रहे हैं कि don't talk with your mouth full, मतलब अपने माउथ से ज़्यादा मत बोलो, मतलब बार बार जो बोलना होता है ना कि स्पीक अप मतलब बोलो लेकिन ज़्यादा मत बोलो। डोंट स्टेयर मतलब कि घूरो मत, डोंट पॉइंट मतलब पॉइंट आउट मत करो किसी को, फिंगर लगा के कोई बात मत करो कि इसने ये किया। डोंट पिक योर नोज, अपने नोज को पिक मत करो मतलब पकड़ो मत ऐसे। सिट अप, बैठ जाओ। से प्लीज़, और जब भी किसी से बात करो तो प्लीज़ बोलो। लेस नॉइज, शोर कम मचाओ। Shut the door behind you, तुम्हारे पीछे जो डोर है उसे बंद कर दो। देखो क्या कहा जा रहा है यहाँ पे, एक मदर है जो अपने बच्चे को सिखा रही है कि क्या क्या गलत चीज़ें हैं, क्या क्या सही है। तो क्या बोला कि ग्रोन अप, अब तुम बड़े हो गए हो, मतलब अपने बच्चे को बड़े हुए कहते हैं कि अब तुम बड़े हो गए हो, अब तुम्हें ये सब चीज़ें सीखनी होंगी। जैसे कि स्पीक अप मतलब कि बोलना शुरू करो, बोलो जब कोई तुमसे बात करता है तो बोलो। Don't talk with your mother mouth full मतलब ज़्यादा मत बोलो, बोलो जितना ज़रूरत हो, ज़्यादा मत बोलो। डोंट स्टेयर, स्टेयर का मतलब कि घू-, घूरना, किसी को कंटिन्यूस देखते रहना। डोंट पॉइंट, पॉइंट आउट मत करो किसी को फिंगर के साथ में। पिक नोज को मत पकड़ो अपने, सिट जाओ, बैठ जाओ, सिट अप।
से प्लीज़, जब भी कुछ बोलो, अगर कोई बात है तो प्लीज़ बोलो, नॉइज़ मतलब आवाज़, शोर कम करो, and shut the door behind, तुम्हारे पीछे जो डोर है उसको बंद कर दो। तो ये सब बातें एक मदर अपने बच्चे को सिखा रही है। तो बहुत ही आसान सी वर्कशीट। अब कुछ क्वेश्चन है, तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन में क्या कहा गया है। Who is the poet of the poem? Poet कौन है इस पोएम के? अभी हमने देखा था माइकल रोजान, बी आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Question number second, who was the habit of always giving the instructions? कौन इंस्ट्रक्शन दे रहा है इस पोएम में बार बार हैबिट चेंज करने के लिए? कौन कह रहा है कैसे करो ऐसे नहीं करो? मदर। ए आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं, mother give the instruction of their kind so that. Mother अपने बच्चे को इंस्ट्रक्शंस क्यों देती है? क्योंकि वो रूड बने, वो हैप्पी रहे, इंटेलिजेंट बने या गुड मैनर सीख सके। तो they may learn good manner. B answer यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। तो ये थे हमारे फर्स्ट सेकंड थर्ड क्वेश्चन। अब हम देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन और इसी के साथ हमारी वर्कशीट भी खत्म हो जाएगी। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, the meaning of the word stare is. यहाँ पे स्टेयर्स का मीनिंग क्या है? तो देखो घूरना जिसे हम कहते हैं ना, प्ले, इग्नोर और रिप्लाई नहीं आएगा। डी आंसर यहाँ पे करेक्ट सही हो जाएगा। टू लुक फिक्स्डली, मतलब कि एक एक टुक लगा के देखना, हम कहते हैं ना इसे लगातार देखते ही रहना, घूरना हिंदी में मीनिंग हो जाएगा। तो डी आंसर यहाँ पे करेक्ट होगा। तो ये थी हमारी आज की बहुत ही आसान सी वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर को ज़रूर चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.